नमस्कार, आप सबने AMBULANCE को ज़रूर देखा होगा, पर क्या आप जानते हैं कि AMBULANCE के अलग-अलग टाइप होते हैं? हर तरह के अलग इमरजेंसी में आपको अलग-अलग तरह की AMBULANCE की आवश्यकता पड़ती है। अगर नहीं जानते हैं तो स्टडी रिसर्च सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम AMBULANCE के टाइप के बारे में बात करेंगे। क्या होता है ALS AMBULANCE, क्या होता है BLS AMBULANCE, क्या होता है NEONATAL AMBULANCE, क्या होता है MORTUARY AMBULANCE, ये सब AMBULANCE के टाइप है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि AMBULANCE कहते किसे हैं। तो रोग से ग्रसित व्यक्ति या दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को किसी स्थान से अस्पताल या एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल स्थानांतरण के लिए मेडिकल इक्विपमेंट और मेडिकल स्टाफ से लैस व्हीकल को, लैस गाड़ी को जो है हम लोग AMBULANCE कहते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा AMBULANCE के इतिहास के बारे में जान लेते हैं। तो चौदह सौ सतासी में सर्वप्रथम जो है स्पेनिश आर्मी द्वारा अपने घायल सैनिकों को अस्पताल ले जाने के लिए जिस घोड़े गाड़ी या हॉर्स ड्रोन, ये जो देख रहे हैं ये घोड़ा गाड़ी या हॉर्स ड्रोन कहलाता है, तो इसका जो उपयोग हुआ इसे ही स्पेनिश में एम्बुलेंसिया कहा गया। ठीक है, ये AMBULANCE का हिस्ट्री है। उसके बाद जो है अमेरिकन सिविल वॉर में जो अठारह सौ इकसठ से अठारह सौ पैंसठ के दौरान हुआ था, तो इस दौरान भी घायल लोगों को अस्पताल ले जाने के लिए उपयोग किए गए हॉर्स ड्रोन को, ये हॉर्स ड्रोन को AMBULANCE कहा गया। यहीं से जो है AMBULANCE वर्ड का जन्म हुआ और यहीं से उसके बाद में जितने भी मेडिकल से लैस जो गाड़ी होने लगे जिसमें मरीजों को ले जाया जाने लगा उसे AMBULANCE कहा जाने लगा। ठीक है, तो ये History of AMBULANCE हो गया। अब Types of AMBULANCE जानते हैं। सबसे पहला Basic life support AMBULANCE या फिर BLS इसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। तो आखिर क्या होता है बेसिक लाइफ सपोर्ट AMBULANCE और इसकी आवश्यकता कब पड़ती है? ठीक है, तो BLS AMBULANCE उन मरीजों के लिए होता है जिन्हें कम इमरजेंसी में मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होती है, अर्थात उन्हें उनके घर से अस्पताल ले जाना हो या फिर एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल स्थानांतरण करना हो, इसी को मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। तो जिन्हें कम इमरजेंसी में मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होती है उनके लिए जो है ये बेसिक लाइफ सपोर्ट AMBULANCE भेजा जाता है। लगभग ये हर AMBULANCE पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा basic life support ambulance, advance life support ambulance, mortuary ambulance, लेकिन चूंकि हम लोग इन सब चीज़ों पे कभी गौर नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये बेसिक लाइफ सपोर्ट AMBULANCE का डेफिनेशन है कि कम इमरजेंसी में जो है मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन की जब ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पे BLS AMBULANCE भेजा जाता है। BLS AMBULANCE यानी बेसिक लाइफ सपोर्ट AMBULANCE में दो इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं। यहाँ ध्यान देंगे इस पॉइंट पे, उसमें मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं, उसमें कोई भी पैरामेडिकल स्टाफ नहीं होता है। ठीक है, अब इस BLS AMBULANCE में जो है पेशेंट के लिए बेड, पल्स ऑक्सीमेट्री और ऑक्सीजन डिलीवरी जैसे डिवाइसेस मौजूद होते हैं। ठीक है, इसकी एक खासियत है कि BLS AMBULANCE में जो मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं वो आपकी किसी तरह की स्किन में कट करने, यहाँ तक कि आपको इंजेक्शन देने की भी उन्हें इजाज़त नहीं होती है। अर्थात जो BLS AMBULANCE में जो मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं, मैंने पहले ही बताया था कि BLS यहाँ पे गौर करेंगे कि BLS AMBULANCE में जो होता है मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं, इसमें कोई पैरामेडिकल स्टाफ नहीं होता है, ठीक है। तो जो मेडिकल टेक्नीशियन होते हैं इन्हें आपको एक इंजेक्शन तक देने की इजाज़त नहीं होती है, इनका अधिकार नहीं है कि ये आपको एक इंजेक्शन तक दे सके। ये सिर्फ आपके पल्स ऑक्सीमीटर के लिए होते हैं, आपको ज़रूरत पड़ने पे ऑक्सीजन चढ़ाने के लिए होते हैं, सिर्फ इतने ही काम के लिए BLS AMBULANCE में मेडिकल टेक्नीशियन उपलब्ध होते हैं, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं ALS के बारे में, Advance life support AMBULANCE, ठीक है। ये इस ALS जो है Advance life support AMBULANCE, तो जिन मरीजों को जो है अत्यधिक इमरजेंसी में मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होती है उनके लिए ये ALS भेजा जाता है, अर्थात advance life support ambulance. ALS में जो है एक इमरजेंसी पैरामेडिकल स्टाफ और एक इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन होता है। यहाँ ध्यान दें कि इसमें एक पैरामेडिकल स्टाफ होता है, ठीक है। और इस ALS के अंदर जो है Advance life support AMBULANCE के अंदर मरीजों को पैरामेडिकल स्टाफ द्वारा हर संभव ट्रीटमेंट दिया जाता है। मैंने इससे पहले आपको बताया था BLS वाले में, BLS AMBULANCE में आपको किसी तरह का मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया जाता, यहाँ तक कि आपको एक इंजेक्शन तक नहीं दिया जाता है। लेकिन ALS में एक पैरामेडिकल स्टाफ होता है जिसके द्वारा आपको हर मेडिकल संभव ट्रीटमेंट जो है आपको AMBULANCE के भीतर देना ही शुरू कर दिया जाता है। इस ALS में ECG, air support equipment, cardiac life support इत्यादि इस ALS advance support advance life support ambulance में मौजूद होता है, ठीक है। इसमें आपका ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है, ठीक है। अब जानते हैं हम लोग NEONATAL AMBULANCE के बारे में, ठीक है। तो नवजात बच्चों को, जिस बच्चे का अभी जन्म हुआ है उसे नवजात बच्चा कहते हैं। तो नवजात बच्चे को इमरजेंसी की हालत में मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन के लिए NEONATAL AMBULANCE का उपयोग किया जाता है। NEONATAL AMBULANCE में हाई फ्रीक्वेंसी कन्वेंशियल वेंटिलेटर होते हैं। ये इस तरह का वेंटिलेटर होता है NEONATAL AMBULANCE में, इसे हाई फ्रीक्वेंसी कन्वेंशियल वेंटिलेटर कहते हैं। इसमें हार्ट एंड लंग मॉनिटर होता है। ये मुख्यतः उसी वक्त भेजा जाता है जब किसी नवजात बच्चे को इमरजेंसी की हालत होती है, उसे उसके घर से अस्पताल पहुंचाना हो या फिर उसे एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल ट्रांसपोर्टेशन करना हो, तब उस वक्त जो है ये NEONATAL AMBULANCE का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो NEONATAL AMBULANCE से संबंधित जानकारी है। अब हम लोग जानते हैं MORTUARY AMBULANCE के बारे में। ये नाम से ही स्पष्ट है, MORTUARY AMBULANCE. इस तरह के AMBULANCE का जो प्रयोग है वो डेड बॉडी को यानी मृत शरीर को देर तक सुरक्षित रखने या मृत शरीर को एक स्टेट से दूसरे स्टेट ले जाने के लिए। अब जैसे किसी का इलाज दिल्ली में चल रहा है, उसका वहाँ देहांत हो गया और उसे दिल्ली से बिहार लाना है या फिर यूपी लाना है, तो उस वक्त जो है इस तरह के MORTUARY AMBULANCE का उपयोग किया जाता है। उसमें एक डीप फ्रीजर होता है जिसमें बॉडी को डाल दिया जाता है जिससे बॉडी ख़राब ना हो।
तो इस तरह से ये MORTUARY AMBULANCE है। इसका उपयोग डेड बॉडी को देर तक सुरक्षित रखने या फिर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जब ले जाना हो, देर तक बॉडी को रखना हो, तो इसके लिए इसमें डाल के MORTUARY AMBULANCE में रखा जाता है। शव यात्रा अगर कभी आप निकालते हुए देखे होंगे, कई बार लीडर लोगों का शव यात्रा निकलता है तो खास करके वहाँ पे MORTUARY AMBULANCE का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं Train AMBULANCE के बारे में, ठीक है। तो किसी मरीज को अधिक दूरी तक मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन का अगर जाना हो, मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन करना हो, तो उसके लिए Train AMBULANCE का उपयोग किया जाता है। इसमें भी जो है जो पेशेंट होगा वो अत्यधिक इमरजेंसी के हालात में नहीं होना चाहिए, तभी उसका जो है Train AMBULANCE से मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है। इस मेडिकल इस Train AMBULANCE में जो है मरीज की बीमारी के अनुसार, मरीज की कंडीशन के अनुसार एक डॉक्टर और एक पैरामेडिकल स्टाफ की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। और इस Train AMBULANCE में हर तरह के मेडिकल फैसिलिटी से परिपूर्ण होता है, इसीलिए इसे जो है AMBULANCE ऑन व्हील्स कहा जाता है, ठीक है। ये एग्जाम के दृष्टिकोण से ये पॉइंट याद रखेंगे। AMBULANCE ऑन व्हील्स किसे कहा जाता है, तो Train AMBULANCE को जो है AMBULANCE ऑन व्हील कहा जाता है। अपने इंडिया में एक लाइफलाइन एक्सप्रेस चलती है जो मूलतः पूरा AMBULANCE ही है, ठीक है। तो ये Train AMBULANCE हो गया। अब हम लोग जानते हैं AIR AMBULANCE के बारे में, ठीक है। तो अत्यधिक इमरजेंसी की जब हालत होता है और उसमें मरीजों को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना हो या फिर पर्वतीय क्षेत्र या फिर बाढ़ग्रस्त इलाके जहां मुख्य सड़क जो हो वो बाधित हो गया हो, तो ऐसे दुर्गम इलाकों से मरीजों के ट्रांसपोर्टेशन के लिए AIR AMBULANCE का उपयोग किया जाता है। खास करके उसमें इस हेलीकॉप्टर का, इस तरह के हेलीकॉप्टर का उपयोग किया जाता है जो कम स्पेस में भी उतर सके, तो ये AIR AMBULANCE हो गया, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं WATER AMBULANCE के बारे में, ठीक है। इसे बोट AMBULANCE भी कहते हैं। तो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र या फिर तटीय इलाकों, तटीय इलाके जैसे समुद्र तट से जो इलाके लगते हैं, तो तटीय इलाकों या बाढ़ग्रस्त इलाकों, और उसमें भी खास करके इनमें जो तटीय इलाकों में जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ इस तरह का WATER AMBULANCE का उपयोग किया जाता है, क्योंकि कई दफ़ा जो है तटीय इलाकों में समुद्री तूफान या फिर चक्रवात के कारण जो है मुख्य सड़क जो है बाधित हो जाता है, संपर्क टूट जाता है, तो ऐसे में जो है पानी में चलने वाले हैं WATER AMBULANCE का उपयोग किया जाता है। तो ये AMBULANCE के सभी टाइप है। I hope कि आपके सारे कन्फ्यूजन दूर हुए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।